मकर संक्रांति को लेकर सुधा ने 32 लाख लीटर दूध और 8 लाख किलो दही बाजार में उतारा है। BIHAR की राजधानी PATNA और आसपास के लोगों को मकर संक्रांति के मौके पर किसी तरह के दूध या दही की कमी ना हो, इसके लिए व्यापक तैयारियां की गई है। पिछले साल लगभग 30 लाख लीटर दूध की सप्लाई हुई थी, लेकिन इस बार 32 लाख लीटर से अधिक दूध की सप्लाई की गई। वहीं पिछले साल दही 6 लाख से अधिक, जबकि इस बार 8 लाख किलो दही बाजार में उपलब्ध है। मकर संक्रांति के पूर्व सब्जियों की कीमत 20 से 50 फीसदी तक बढ़ गई है। दो दिन पहले तक गोभी 15 से 20 रुपए किलो मिल रहा था, लेकिन शुक्रवार को इसकी कीमत 40 रुपए प्रति किलो तक पहुंच गया। वहीं हरा मटर 25 से 30 रुपए से बढ़कर 40 से 50 रुपए प्रति किलो तक पहुंच गया। वहीं टमाटर 20 रुपए प्रति किलो मिल रहा है। मकर संक्रांति को लेकर कटहल की मांग काफी रही। कटहल 100 रुपए प्रति किलो तक बिका है। मकर संक्रांति के लिए 60 रुपए किलो वाले भागलपुरी कतरनी चूड़ा की डिमांड अधिक है। इसके अलावा मरचा चूड़ा भी लोग पसंद कर रहे हैं। शहर के दुकानों पर चूड़ा, दही, दूध और गुड़ की खरीदारी करने के लिए लोगों की भीड़ देखी जा रही है। PATNA के एक चूड़ा विक्रेता ने कहा कि मकर संक्रांति के लिए भागलपुरी कतरनी चूड़ा की डिमांड अधिक है। वहीं तिलकुट बाजार में भी रौनक बढ़ गई है। आज तिलकुट की डिमांड बहुत है। इसके अलावा खोआ और चीनी के तिलकुट और बादाम पट्टी की भी अच्छी खपत है। जुड़ो दीक्षांत से, करो फ्री खुद को स्ट्रेस से। गूगल प्ले स्टोर से दीक्षांत ऐप डाउनलोड कर अपने स्टडी को बनाओ आसान और मजेदार। दीक्षांत देता है topic wise video with animated visuals and concept wise study materials.